Hey guys, what is up and welcome back to my channel. So दोस्तों, I know आप सब वेट कर रहे होंगे इस वीडियो का and this video is specifically for the Amazon sale जो प्राइम यूज़र्स के लिए तो आज से स्टार्ट हो चुकी है, बाकी यूज़र्स के लिए कल से स्टार्ट हो जाएगी। And it's great Republic Day sale. And ये जो है इस बार जो सेल है वो SBI card के ऑफर लेके आई है, जहाँ पे आपको 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा up to 1750 rupees with SBI credit card, ठीक है। एंड यहाँ पे ढेर सारे ऑफर्स आपको देखने को मिलते हैं डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट में, डिफरेंट लैपटॉप्स पे, डिफरेंट फ़ोन्स पे, एवरीथिंग, मतलब हर जगह आपको ऑफर्स देखने को मिलेंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये कुछ लैपटॉप्स हैं जहाँ पे आपको ऑफर्स देखने को मिलेंगे। आपके सामने मैं इनको रिफ़्रेश करता हूँ एंड जो प्राइसेस हैं वो चेंजेस हुए हैं। जैसे लेनोवो का 57 में था, 49 में आया है। तो ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताऊंगा because हमने हर एक लिंक को ओपन कर रखा है, ठीक है। तो ये सेल से पहले का प्राइस आपके सामने लाइव रिफ्रेश होगा, जैसे कि हम एज़ यूजुअल हर वीडियो में करते हैं सेल वाली। तो सबसे पहले Acer Aspire 5 Core i3 11 generation के साथ आता है। ये 4 GB 256 GB SSD। इसको रिफ़्रेश करते हैं। सेल से पहले 3900 का था, 39,000 का, एंड ये 39,000 का है, कोई डिफरेंस नहीं है। Then आपके पास LG Gram 14 inches ultra light, जिसमें Intel Evo 11 generation आपको देखने को मिलता है, Core i5 8 GB RAM है, 512 GB SSD है, Windows 11 है, 77990 एंड ये 73,999। तो there is a price difference and further आपको जो है वो ऑफर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे मैंने आपको बताया था। यहाँ पे आप देख सकते हो 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा up to 1250 on SBI credit card and no cost EMI भी आपको देखने को मिल जाएगी। एंड यहाँ पे बहुत मेजर प्राइस डिफरेंस देखने को मिला है। Now this is Acer Aspire 5 11 generation 6457 and इसको रिफ्रेश करते हैं एंड ये करंटली अनअवेलेबल हो गया, I don't know why. Then ये फुजित्सु का लैपटॉप है 82490 का एंड रिफ्रेश करने के बाद ये 77490 पे आया है। So there is a price difference, right. और then HP Pavilion AMD Ryzen 5 4600H, refresh करते हैं, 58,990 एंड 58,990 ही रहा, कोई प्राइस डिफरेंस नहीं है। HP Pavilion Ryzen 5 5600H जो I guess RTX 30, yes RTX 3050 के साथ आता है, सेल से पहले 79,603 एंड सेल के बाद 79,990। So there is a price difference, right. तो ये लैपटॉप आप चेकआउट कर सकते हो। HP Pavilion AMD Ryzen 5 5600H and 63,878 and refresh करने के बाद 60,000। तो there is a price difference, आपको काफ़ी लो प्राइस मिलता है। Now this is HP Victus AMD Ryzen 5 5600H जो कि RX 5500M वाला मॉडल है, बेसिक मॉडल है, 60,000 प्राइस है सेल से पहले एंड सेल के बाद 57,990, तो 2000 प्राइस ड्रॉप आपको देखने को मिलेगा। Then HP Victus Ryzen 5 5600H जो कि 512 GB SSD के साथ आता है, 1650 64,510 का है एंड 59,990, तो ये भी 60,000 के नीचे आप ले सकते हो <laughs> अगर आप लेना चाहते हो तो। There is a price difference again. HP Pavilion AMD Ryzen 5 5600H जो कि 512 GB SSD के साथ आता है, RTX 3050 वाला मॉडल है, 72,410 में आपको मिल रहा है सेल से पहले। Now let's refresh it and ये 67,000 में आया है, तो almost if I say 7,000 या 6,000 प्राइस डिफरेंस ऑलमोस्ट आपको देखने को मिला है, which is insane right. And सबसे high demanded laptop Lenovo Legion 5 Ryzen 7 5800H RTX 3050 वाला, 165 Hz QHD refresh rate वाला पैनल, सेल से पहले 1,09,000 का एंड इसमें कोई प्राइस डिफरेंस नहीं है। अगला Lenovo Legion 5 है Ryzen 7 5800H with RTX 3060 and इसमें ऑफिस 2021 भी मिलता है। सेल से पहले 1,33,000 एंड सेल के बाद 1,33,000, तो यहाँ पे कोई भी प्राइस डिफरेंस नहीं है, ठीक है। Then Lenovo Legion 5 11 generation है i7 with RTX 3050, 120 Hz refresh rate, Windows 10, MS Office, 1 lakh का है, मतलब 1,01,000 ऑलमोस्ट एंड कोई प्राइस डिफरेंस नहीं है। Then आपके पास Lenovo Legion 5 Ryzen 5 4600H 2020 variant, काफ़ी सही लैपटॉप है ये, 120 हर्ट्ज़ के साथ आता है, 66,000 है, मतलब आज के टाइम पे अगर कोई लेना चाहता है, मैंने इसलिए ओपन करा है, 66,000 का सेल से पहले एंड सेल के बाद 63,000 का, तो यहाँ पे प्राइस डिफरेंस आपको मिलता है। Lenovo IdeaPad Gaming 3 Ryzen 5 5600H, सबसे बेसिक मॉडल 60,000 वाला, 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ, 1650 के साथ, 60,000 का सेल से पहले एंड सेल के बाद 58,000 का, तो there is a price difference again. Lenovo IdeaPad Gaming 3 Ryzen 7 5800H वाला मॉडल, 16 GB RAM, 1650, 120 hertz, 75,000 का सेल से पहले एंड सेल के बाद 75,000, so no price difference. Lenovo IdeaPad Gaming i5 11 generation वाला मॉडल जो कि सेल से पहले 66,000 का है, सेल के बाद 61,000 का, तो there is a price difference. Acer Nitro 5 RTX 3050 वाला मॉडल जो कि 144 हर्ट्ज़ के साथ आता है, 70,000 का है, काफ़ी लोगों ने पसंद भी किया है इसको एंड 1,000 प्राइस डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। Then आपको 70,000 में एक इंटेल वाला मॉडल भी मिलता है जो कि 1650 के साथ आता है। इसको रिफ़्रेश करते हैं, 70,000 है एंड ये 70,000 की रहा, कोई प्राइस डिफरेंस नहीं। Acer Nitro 5 i5 11 generation RTX 3050 वाला मॉडल 77,000 का है एंड 76,000। तो यहाँ पे प्राइस डिफरेंस है 1,000 का। Acer Nitro 5 256 GB i7 11 generation and RTX 3050 Ti 1,02,000। Refresh करते हैं, 1,02,000, कोई प्राइस डिफरेंस नहीं। I guess ये हमने देख लिया है, बट फिर भी चलो एक बार फिर से देखते हैं। 90,000 प्राइस है एंड 500 प्राइस इसका ड्रॉप होता है, इसको मतलब नहीं देखा था पहले। Asus TUF Dash F15 2021 i5 11 generation RTX 3050 72,000 price है इसका। रिफ्रेश करते हैं एंड 72,000 ही रहा, तो no price difference. Asus ROG Strix G17 17 inches का लैपटॉप है, 144 hertz, AMD Ryzen 7 4800H, almost 80,000 का है सेल से पहले एंड सेल के बाद 75,000 का। So there is a price difference I would say. Asus TUF Dash F15 2021 3050 Ti वाला मॉडल 96,000 का है सेल से पहले एंड सेल के बाद 91,000 का। You can see the difference, right. Asus TUF Dash F15 2021 i7 11 generation के साथ 3050 Ti 96,000 का है एंड 91,000 का। I guess ये सेम मॉडल थे, राइट। 67,500 का आपको मिलता है MSI GF63 Core i5 10 generation RTX 3050 and refresh करने के बाद सेम प्राइस पे रहा ये। उसके बाद MSI GF63 i7 10 generation 3050 वाला मॉडल 82,000 का है, रिफ़्रेश करने के बाद 82,000 का ही रहा। So no price difference. So yeah that is it. अगर मैंने कोई लैपटॉप छोड़े हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपको कम्युनिटी पोस्ट में उनके लिंक्स प्रोवाइड करता रहूँगा। तो चलिए यही थे कुछ लाइव लैपटॉप के प्राइसेस जो मैं आपको बताना चाहता था। I hope आपको क्लियर आइडिया मिला होगा कि किन लैपटॉप्स में मेजर प्राइस डिफरेंस देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर मैं आपको सबसे पहले पेज पे ले जाऊँ तो ये एक लैपटॉप था जो सेल से पहले I guess 58,000 का था, बट अभी ये आपको 50,000 के नीचे देखने को मिल रहा है। ये i5 10 generation वाला मॉडल है, 60 हर्ट्ज़ विद 1650। तो ये एक बढ़िया डील बन सकती है आपके लिए अगर आप 50,000 से नीचे एक लैपटॉप लेना चाहते हो गेमिंग। उसके बाद तो बाकी मैंने आपको लैपटॉप जो है वो लाइव बता ही दिए हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में फिर किसी ऑसम कंटेंट के साथ। कमेंट छोड़ के ज़रूर जाना, वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना, because बहुत मेहनत करते हैं ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, thanks for watching, thanks a lot.